नमस्कार आप देख रहे हैं हर्याना नियूज एक्स्प्रेस और मैं हूँ आपके साथ चबी आईए रुक करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और आमादमी पार्टी ने राजगर में एक बैठा कायचन किया इस बैठक में मुक्तिती के तोर पर दिल्ली की विधायक कुल्दीब कुमार और जिला सुमौत रभारी डॉक्टर बलवंतर सिंखा उपस्तित रहे इस बैठक की अद्धिक्षिता बंडल अद्यक्ष अजय वर्मा आमादमी पार्टी के मीडिया प्रभारी अंकुष चोहान ने यहां जारी एक प्रेस बयान में भाजपा सरकाल को घेटे हुए कहा कि दो दिन पहले जनता को लुभाने के लिए सराहा में स्वास्त विभा की और से एक स्वास्त मिले का आयोजन किया गया था जो कि केवल जन बात दाता जूरी शर्मा के देपोर्ट बीजेपी इस वक्त दिखाना चाहि कि हम लोगों के लिए अच्छा काम कर रहे हैं लेकिन पच्छाद के ही हस्पिटलों की बात कर रहा हूं इस वक्त सियम ने तीन साल पहले राजगर्ड हॉस्पिटल को लेकर जो है सौब एड़िट करने की गोशना की गई थी लेकिन आज तक वह नहीं हो पाया है और वही गोशना जो है आज स्वास्ते मंत्रे फिर से करके चले गए है हॉस्पिटलों में जो है स्टाफ की बात करते है चिकित सकते हैं। ऑर जाने वाले है। राजगर्ड हॉस्पिटल की बात करते है तो M.O. P.E. जो काफी समय पहले से जिसकी अधिसुचना जारी की गई थी आज तक वो पद नहीं भरा गया है और साथी साथ स्रहां हॉस्पिटल की बात करते हैं तो जिसको अभी अपग्रेड करके स्वाप एड़ेड करने की जो है स्रीकृति अभी दी गई है उसको लेकर जो वहां पे स् इस वक्त जो है स्वास्ते मेलो का योजन करके जनता को अपनी तरह फाकरशिक करने का प्रयास कर रही है जो कि केवल और केवल जनता को मुर्क बनाने का काम किया जा रहा है और जनता अब इनके बहकावे में नहीं आने वाली है हमारे फेस्बूक पेज को लाइक फॉलो और शेयर करें साथ ही यूट्यूब चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें और ताजा खबरों के लिए बैल आइकॉन को दबाना न भूले